अभी अपन जो बनाने वाला है वो आपके लोज मर्रा की जिंदगी का एक बहुत अहम है याने चाय जो आपन पीते हैं उसमें जनरली लोग 50-80% दूर डालते हैं और फिर उसको उबालते हैं पत्ती को पत्ती को उबालने से उसमें कड़वाट बढ़ जाती है उसके लिए बहुत ज्यादा शकर डालना पड़ती है एक्चुली में आफ्टर 40 आपके बाड़ी को इतना दूद की जरुवत में रहती है और शकर तो चाहिए नहीं रहती है लेकिन उसका कड़वाट मिटाने के लिए आपको उतनी शकर डालना पड़ती है अपने को चाय पीना शिकाया अंगरे जोने आज भी उनके आप चाय देखेंगे तो चाय को उबालते नहीं है शकर उनकी बाज़े में रखिव रहती है बिल्कुल जड़ा सी शकर डालते है जड़ा सा दूद लेते हो एक्चली वह चाय का एक्स्ट्रेक्ट लेता है उसमें का अभी आप चाय कैसे बनाना है वह दिखिए आप पानी को आप पॉरस दें तो पानी में का जो पोर से जड़ेते हो दूद ब्लॉक कर देता है तो फति का जो पूरा एक्स्ट्रेक्ट है वह पानी में उतर नहीं पाता है अभी जबोगी पानी उबल रहा है इसमें आपको जैसे यह है जो पानी लेमन ग्रास है अधर दूद कई डिजिग इसमें अगर दूट डाला होगा तो इसका फ्लेवर वो पानी में पूरा एक्स्ट्रैक्ट आने पाता है कि अब यह थोड़ी दिर उबलने के बाद कि अधक्कन लिट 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 कि अब इसको अच्छे से अपने उबल ने दिया इसको अब यह पूरी तरह से उबल गया है कि अधरत लेमंग्रास वहरे का फ्लेवर इसमें आ गया है अभी पानी वह रहा है अब मैंने ग्यास को बर्न कर दिया है इसमें पत्ति डालके इसको डखन लगए गयास बल दें अब यह कि दो तीन मिनट ऐसे रखने का अब इसके बेस में जो हीट है इसके अंदर प्रिजर की हुई उसके यह पत्ति का एक्ष्ट्रेक्ट पूरा पानी में बूल जाए और उसके बाद आप बिलकुल थोड़ा सा दूद यूज एक बार विदोट शुगर ट्राइगर के दिखिए यह इतना कड़वा नहीं लगेगा और उसके बाद आपको लगा तो बहुत जरासी सब्सक्र डालके चाय की अब यह खली दो चमोज दूज डाला हुए अपने और यह चाय का कलर देगे आपका रिगुलर आप आदा दू बिल्कूल भी कड़वी नहीं है और ऐसा लग रहा है कि इसमें थोड़ा शुगर डाला हुए लेकिन मैंने पूरा देखा है शुगर तो उन्होंने बिल्कुल भी नहीं डाली है लेमिन ग्रास का जिसको हम गवती चाहा बोलते है माराथी में या लेमिन ग्रास बोलते हैं बहुत अच्छा फ्लेवर आ रहा है और साथ में जिंजर जो उन्होंने डाला है उसका भी बहुत अच्छा फ्लेवर आ रहा है हम लोगों को जब हम चाह इतनी उबालते हैं तो थोड़े से कड़वी लगती है इसमें आमने शक्र बे ज्यादा डालनी पड़ती है लेकिन य दूसरे मसाले चाह में डालते हैं जैसे जिंजर है इसका जो फ्लेवर वो कुरा सप्रेस हो जादा वो मिलने बाता वो आपको इसमें मलते है जब